बिग बॉस 13 की जंग शुरू हो चुकी है इसके में केवल पांच लड़के ही नज़र आ रहे हैं जिसमें से एक का नाम है पारस छाबडा पारस को टीवी इंडस्ट्री का सबसे बड़ा प्लेबॉय माना जाता है इसके एक वजह ये भी है कि कई बार पारस का नाम अलग अलग हसीनाओं के साथ चुड़ चुका है बिग बॉस 13 के मंच पर भी पारस का कुछ ऐसा ही रूप देखने को मिला जिसके बाद से ही लोग अंदाजा लगा रहे हैं कि पारस बिग बॉस 13 के घर में आने वाले दिनों में किसी ना किसी हसीना के साथ फ्लॉट करते नजर जरूर आ सकते हैं हालांकि उनकी गर्फरिन आकांक्षा पुरी को लोगों की इन बातों पर जरा सब ही यकीन नहीं है दरसल ऐसा हम नहीं कह रहें बलकि आकांक्षा पुरी खुद इस बात का खुलासा कर रही है हाली में एक बाचीत के दोरान पारस की गर्फरिन आकांक्षा ने कहा पारस के लिए बिग बॉस 13 से कॉल आना बहुत बड़ी बात थी उसने मुझे बताया था कि वो हमेशा से ही बिग बॉस के घर में जाना चाहता था वो बिग बॉस के घर के लिए परफिक्ट पाकेज है बीते एपिसोड में पारस को देखने के बाद मुझे भी उसकी इस बात पर यकीन हो गया है कि वो ये शो जीट सकता है प्रीमियर में पारस चाबडा बागी कंटेस्टेंस से ज्यादा स्ट्रॉंग नज़र आ रहा था जो कि उसके लिए का अच्छी बात है घर में जाने से पहले मैंने उसको समझाया था कि बिग बॉस के घर में शांदार खेल खेलना जब से पारस ने खुद को प्लेबॉई के नाम से बुलाया है तब से पारस चाबडा के बारे में तरह तरह की खबरें सुनने में आ रही है जिसके बाद हर किसी की निगाहें केवल उसी पर ठीकी नज़र आए ये उनका खेल खेलने का तरीका है तब ही तो अमीशा पटेल भी उसकी तारीफ करती नज़र आई थी वैसे असल जिंदगी में पारस बहुत ही सचा इनसान है मुझको यकीन है कि एक गेम शो के लिए वो मेरा दिल तो नहीं तोड़ेगा तो देखा आपने आकांगशा पुरी की इस बात से इतना तो साफ है कि उनको इस बात से जरा सा भी फर्क नहीं पड़ता कि लोग पारस को प्लेबॉय बता रहे हैं बलकि आकांगशा पुरी को इस बात का पूरा भरोसा है कि पारस उनको धोका कभी नहीं देंगे खेरिये तो विग बॉस 13 के आने वाले एपिसोड में साफ हो ही जाएगा कि पारस आकांगशापुरी की बातों पर कितना खरे उतरते हैं